Hello students, previous video में हम लोगों ने एसिडों के राजा यानी किंग ऑफ एसिड, जिसको एच टू एस ओ फोर को कहा जाता है, उसके बारे में अध्ययन कर रहे थे, जिसमें से हम लोगों ने उसका प्रिपरेशन देखा हुआ था और फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में देखा हुआ था। आज हम लोग इस वीडियो में अध्ययन करेंगे एच टू एस ओ फोर के केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में, जो कि पहला है एसिडिक नेचर, कि H two S O four acidic nature का क्यों होता है, सल्फ्यूरिक एसिड एसिडिक नेचर का क्यों होता है। तो यह तो आंसर हम लोग पहले से भी जानते हैं कि चूंकि H two S O four H plus देने के लायक है, इसलिए यह एसिडिक नेचर का है। और एक क्वेश्चन इससे बन सकता है कि एच टू एस ओ फोर दूसरे एसिडों की तुलना में बहुत ही स्ट्रॉन्गर एसिड होता है, ऐसा क्यों? तो स्ट्रॉन्गर एसिड इसलिए होता है क्योंकि H प्लस आयन दूसरे एसिड की तुलना में यह जल्दी दे सकता है, तो इसका एक्शन भी जल्दी होगा, इसलिए यह ज़्यादा स्ट्रॉन्गर एसिड है बाकी सारे एसिडों के तुलना में। और इसी गुण के कारण इसको अम्लों का राजा यानी अम्लराज या तो किंग ऑफ एसिड भी कहा जाता है। तो चलिए देखते हैं एसिडिक नेचर का कि H प्लस आयन कैसे और कब देता है। कि H two S O four is a strong acid, H two S O four बहुत ही मजबूत एसिड है, बिकॉज क्योंकि इट गिव्स या देता है H three O plus, hydronium ion इसको बोलते हैं, and sulphate ion S O four पर double minus in aqueous solution. Aqueous solution यानी पानी में जब घुलता है तब, उसी को दिखाया गया है। एच टू एस ओ फोर जब इसको पानी में घुलाया जाता है, पानी यानी कि क्या, एच टू, एच टू ओ में जब घुलाया जाता है तो क्या होता है कि जो H two S O four के पास दो ठो हाइड्रोजन है, उसमें से एक हाइड्रोजन लिबरेट करेगा पानी में, तो पानी के साथ अभिक्रिया करके बना लेता है एच थ्री ओ प्लस, जिसको बोलते हैं हाइड्रोनियम आयन। अब इसके पास क्या बचा, तो एक हाइड्रोजन और एस ओ फोर बचा। चूंकि एक प्लस एच प्लस गया तो यहाँ पर एक माइनस घटेगा, तो ये लिखा हुआ H S O four minus यह बनेगा। अब देखोगे कि H S O four minus में अभी भी एक हाइड्रोजन बचा हुआ है, यानी कि यह पानी में घुल के और एक बार H प्लस दे सकता है। उसी को दिखाया गया है कि पुनः जब एच एस ओ फोर को पानी में घोला जाता है तो यह बनाता है H three O plus water के साथ, और एस ओ फोर कन्वर्ट हो जाता है एस ओ फोर पर डबल माइनस। यह रिएक्शन दो स्टेप में दिखाया गया, इसी दोनों स्टेप को एक सिंगल स्टेप में दिखा सकते हैं। कैसे, तो एल एच एस में जो मिलेगा और आर एच एस में जो मिलेगा उसको काट देना है। एल एच एस में क्या क्या मिल रहा है, एल एच एस का H S O four minus, R H S का H S O four minus, दोनों कट जाएगा, बाकी तो कोई चीज़ नहीं कटेगा, तो बच जाएगा आपका H two S O four plus एक एच टू एक एच टू, दो एच टू ओ, रिएक्शन का साइन एक एच थ्री ओ प्लस एक एच थ्री ओ, दो H three O plus plus S O four पर डबल माइनस। यानी कि सिंपली इसको बोल सकते हैं कि जब सल्फ्यूरिक एसिड को वाटर में डुबाते हैं तो यह वाटर का दो मोल को प्रयोग करता है और दो एच प्लस आयन के साथ अभिक्रिया करके बना लेता है दो ठो हाइड्रोनियम आयन प्लस एक सल्फेट आयन। यह था आपका acidic nature of sulphuric acid. उसके बाद है दूसरा chemical property reaction with base. Base यानी क्षार के साथ अभिक्रिया। हम लोगों ने भी पढ़ा कि H two S O four एक एसिड है और हम लोग यह भी जानते हैं कि कोई भी एसिड बेस के साथ अभिक्रिया करके साल्ट का निर्माण होता है। तो यहाँ पर दूसरा वही रिएक्शन है कि reaction with base, H two S O four acid है तो बेस के साथ अभिक्रिया करके साल्ट बनाएगा और वाटर बनाएगा। N A O H sodium hydroxide एक बेस है, कितना ओ एच है इसके पास? दो, एक ओ एच है एक एन ओ एच में, तो दो एन ओ एच में दो ओ एच, और H two S O four के पास कितना हाइड्रोजन है? दो हाइड्रोजन, तो दो हाइड्रोजन और दो ओ एच मिलके बना लेगा दो ठो एच टू। अब क्या क्या बचा? दो ठो एन ए बचा और एक ठो सल्फेट बना लिया N A two S O four, तो sodium sulphate plus two mole of water का निर्माण होगा। उसी तरह से लेकिन अगर एक ही एन ए ओ एच को अभिक्रिया कराते हैं H two S O four से तो क्या होगा? तो एक ओ एच और यहाँ से एक एच बना लेगा one mole of H two. अब क्या क्या बचा? एन ए बचा, एच बचा और एस ओ फोर बचा, तो इसको बोलते हैं सोडियम बाइसल्फेट या तो सोडियम हाइड्रोजन सल्फेट। उसी तरह से कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिक्रिया, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड में भी दो ठो एच है और H two S O four में दो हाइड्रोजन, तो दोनों मिलके बना लेगा दो मोल ऑफ वाटर। क्या क्या बचा? एक कैल्शियम बचा और एक एस ओ फोर, तो बन जाएगा सी ए एस ओ फोर, जिसको बोलते हैं कैल्शियम सल्फेट। यहाँ पर एक ही कैल्शियम होगा, कैल्शियम सल्फेट। उसी तरह से है sodium carbonate plus sulphuric acid, इसमें किस तरह से रिएक्शन होता है सो देखते हैं। सोडियम कार्बोनेट में सी ओ थ्री से एक कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलता है, सी ओ टू इस रूप में। क्या बचेगा? एक ऑक्सीजन और यहाँ पर दो ठो हाइड्रोजन, बन जाएगा एच टू। क्या क्या बचा? एन ए टू और एस ओ फोर, बन जाएगा सोडियम सल्फेट, यह भी साल्ट है। उसी तरह से सोडियम बाइकार्बोनेट का सल्फ्यूरिक एसिड के साथ अभिक्रिया, फिर कार्बोनेट है तो फिर सी ओ टू बनेगा, यहाँ पर एक हाइड्रोजन, यहाँ से एक हाइड्रोजन, एक ऑक्सीजन, बन जाएगा एच टू ओ। क्या क्या बचा? एन ए बचा, एच बचा, एस ओ फोर बचा, सोडियम बाइसल्फेट का निर्माण होगा। तो यह सारा रिएक्शन दिखाता है कि H two S O four acid है और बेस के साथ अभिक्रिया करके साल्ट और वाटर का निर्माण करता है। तीसरा है अभी इसका केमिकल प्रॉपर्टी डिकम्पोजिशन, यानी कि टूटना, विघटन होना। तो जब H two S O four को हम लोग हीट करते हैं एक निश्चित तापमान पर, तो यह टूट कर और निर्माण करता है वाटर प्लस सल्फर ट्राइऑक्साइड का। यह था आपका केमिकल प्रॉपर्टी का तीसरा रिएक्शन, जिसका नाम था डीकम्पोजिशन।
अगला केमिकल प्रॉपर्टी है रिएक्शन विथ मेटल्स, धातुओं के साथ अभिक्रिया। लोअर क्लासेस में हम लोग पढ़े हैं कि जब भी एसिड को एसिड को धातु के साथ अभिक्रिया कराते हैं तो साल्ट का निर्माण होता है और हाइड्रोजन छोड़ता है। तो यहाँ पर भी उसी तरह से इसका रिएक्शन होगा। किसी भी मेटल के साथ तुम रिएक्शन कराओ एसिड को तो वह साल्ट का निर्माण करेगा और हाइड्रोजन बाहर निकलेगा। कुछ इस तरह से कैल्शियम मेटल है, जब H two S O four से मिलाते हैं तो कैल्शियम सल्फेट बनाता है और हाइड्रोजन बाहर निकलता है। उसी तरह से मैग्नीशियम मैग्नीशियम सल्फेट बनाकर एच टू बाहर निकलता है। उसी तरह से दो ठो सोडियम और एक ठो एस ओ फोर बनाता है sodium sulphate plus H two बाहर निकलेगा। अगला केमिकल प्रॉपर्टी है डीहाइड्रेटिंग नेचर। डीहाइड्रेटिंग नेचर का मतलब है जिस कंपाउंड के साथ सल्फ्यूरिक एसिड को मिक्स करेंगे उस कंपाउंड में से वाटर का निर्माण करेगा वो, तो उसको बोलते हैं डीहाइड्रेटिंग नेचर, कि वाटर का रिएक्शन के फलस्वरूप बाहर निकलना कहलाता है डीहाइड्रेटिंग। तो देखते हैं, यह एक मेरा अल्कोहल का कंपाउंड है, इसका ओरिजिनल फॉर्मूला क्या है, सी एच थ्री, एक हाइड्रोजन बाहर दिखाया गया है, bond C H two O H. इसको एच को बाहर लिखा गया ताकि दिखा सके वाटर किस तरह से निकलता है। और यह भी ध्यान रखना है कि इसका टेम्परेचर निश्चित होगा तभी वाटर निकलेगा। 443 केल्विन और कंसंट्रेटेड के रूप में H two S O four, तब क्या होता है कि बगल वाले कार्बन का हाइड्रोजन और इस कार्बन से ओ एच बन जाएगा वाटर। चूंकि एक बॉन्ड यहाँ पर टूट गया तो इसका और इसका बॉन्ड आपस में आधा आधा मिलकर एक नया बॉन्ड का निर्माण करेगा और बनाएगा C H two double bond C H two alkene plus water. लेकिन वही अगर टेम्परेचर को घटा दिया जाए, 443 केल्विन अल्कीन प्लस वाटर बना अल्कोहल में, लेकिन वही इसी अल्कोहल का अगर प्रयोग करें लेकिन टेम्परेचर सिर्फ घटाकर 413 कर दे तो वाटर अभी भी निकलेगा, बशर्ते प्रोडक्ट दूसरा बन जाएगा। कुछ इस तरह से C H three C H two O H C H three C H two O H, दो मोल प्रयोग होगा इसमें। पहला अल्कोहल का ओ एच, दूसरा अल्कोहल का एच बन जाएगा एच टू ओ, वाटर निकला। इन कंपाउंड क्या बना, C H three C H two O C H two C H three, या जिसको ईथर बोलते हैं। तो ध्यान रखना है कि जब टेम्परेचर 443 केल्विन हो तो यही अल्कोहल अल्कीन बनाएगा, लेकिन जब टेम्परेचर 413 केल्विन है तो यही अल्कोहल दो बार आपस में भी क्रिया करके ईथर का निर्माण करेगा। अगला है, इसको बोलते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड का कंपाउंड, जो कि एक कंपाउंड लिया गया है C double bond O O H C double bond O O H, इसको बोलते हैं ऑक्जेलिक एसिड। ऑक्जेलिक एसिड जो है सो इसी से बनता है कैल्शियम ऑक्जेलेट, जिसको पथरी हम लोग बोलते हैं आमतौर पर, कि हमारे पेट में पथरी हुआ है तो इसका फॉर्मूला होता है कैल्शियम ऑक्जेलेट, जो कि इसी से बना हुआ रहता है। तो जब ऑक्जेलिक एसिड में भी कंसनट्रेटेड एच टू एस ओ फोर डाला जाता है तो वाटर निकलता है। किस तरह से, तो घेर के दिखाया गया है। पहला कार्बोक्सिलिक एसिड का ओ एच यानी ऑक्जेलिक एसिड का ओ एच और दूसरे कार्बन में से एच बन जाएगा एच टू ओ, और यहाँ से निकलेगा सी ओ टू और क्या बच गया सी ओ, तो कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और कार्बन मोनोऑक्साइड का निर्माण होगा। उसी तरह से और एक है H C double bond O O H, इसको बोलते हैं फॉर्मिक एसिड या तो मिथेनोइक एसिड। इसको जब अभिक्रिया करवाते हैं कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड की उपस्थिति में, तो इससे भी जो है सो क्या बनता है, तो यह बन जाएगा आपका कार्बन मोनोऑक्साइड और इसका ओ एच और एच बन जाएगा वाटर। यह है आपका शुगर का फॉर्मूला, चीनी का बोल सकते हैं फॉर्मूला आमतौर पर, कि जब चीनी में भी सल्फ्यूरिक एसिड डालते हैं तो कार्बन को अलग कर देता है और वाटर बना देता है। कार्बन कितना था, बारह, तो बारह कार्बन बनेगा, प्लस कितना हाइड्रोजन है, बाईस गो, ऑक्सीजन कितना है, ग्यारह, तो बन जाएगा ग्यारह एच टू ओ, ग्यारह दूनी बाईस हाइड्रोजन। इसी तरह से है अगला अभिक्रिया C U S O four into five H two, copper sulphate और five mole of water molecule साथ में, जिसको बोलते हैं ब्लू विट्रोल, नीला थोथा भी बोलते हैं इसको, C U S O four into five H two, क्योंकि नीला कलर का होता है। जब इसमें भी कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड की उपस्थिति में अभिक्रिया करवाते हैं तो यह डिहाइड्रेट हो जाता है, यानी वाटर मॉलिक्यूल बाहर निकल जाएगा। C U S O four plus five H two, अब दोनों अलग हो जाएगा, पहले साथ में था, अब दोनों अलग हो गए। उसी तरह से जब आयरन सल्फेट और सेवन एच टू ओ जो कि एक मॉलिक्यूल हाइड्रेटेड मॉलिक्यूल एसिड का प्रयोग करेंगे, दोनों को सेपरेट कर देगा। डिहाइड्रेटिंग का मतलब ही होता है वाटर को अलग करना, तो F E S O four plus seven H two. यह था आपका डिहाइड्रेटिंग नेचर ऑफ किसका, सल्फ्यूरिक एसिड का।